नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, Asclepius Ayurveda यूट्यूब चैनल आज लाया है आपके लिए AWPL company से रिलेटेड कुछ नॉलेज। AWPL company में जैसा कि आप जानते हैं कि आईडी लगाना, इसके अलावा केवाईसी करना, आईडी को ग्रीनिंग कराना, यहाँ तक कि प्रोडक्ट ऑर्डर, ये सारी चीज़ें हम ऑनलाइन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, घर बैठे ये सारी काम कर सकते हैं, कैसे? तो आज इन्हीं के बारे में मैं जानकारी दूंगा कि AWPL company में आप जब प्रोडक्ट ऑर्डर कैसे करते हैं, इसके अलावा जो Sell Point है प्रोडक्ट का उसको कैसे होल्ड करना है किसी आईडी पे और किसी आईडी को कैसे ग्रीन कराना है, इन सारी बातों पे हम जानकारी आज के वीडियो के माध्यम से आप सभी तक देंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अनंत और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों AWPL company में आपने जब आईडी, नया आईडी रजिस्टर्ड कर ली है, रजिस्टर्ड करने के बाद जब आप प्रोडक्ट ऑर्डर करने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि उस आईडी को जो लॉगिन आईडी और उसका पासवर्ड मिला है उसको लॉगिन कर लेना है आपको। लॉगिन करने के बाद आपको ऑर्डर पे जाना है और वहाँ ऑर्डर करना है आपको। <clears throat> जब ऑर्डर आप कीजिएगा, न्यू ऑर्डर फॉर्म आएगा, उसमें आपको प्रोडक्ट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद, सेलेक्ट करने के बाद उसको सेव कर लेना है। सेव करते ही आपको वहाँ पर बिल नंबर आएगा। अब आपको क्या करना है कि बिल नंबर जब आ गया तो उसको एक जगह कॉपी कर कर या लिख कर उसको रख लीजिए। लिखने के बाद अब यहाँ प्रोडक्ट ऑर्डर नहीं हुआ, अब जितना अमाउंट हुआ है उतने अमाउंट को कंपनी के जो तीन बैंक अकाउंट दिए गए हैं, HDFC है, ICICI bank है, SBI bank है, आपको जिसमें जिस अकाउंट में पैसा जमा करना है, जो प्रोडक्ट का जितना अमाउंट हुआ है फुल अमाउंट, वो प्रोडक्ट का पैसा आप जमा कर दीजिए। <clears throat> जमा करने के बाद आप उसका एक रसीद जो है उसको रसीद को भी रख लेना है। अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको प्रोडक्ट का जो बिल है उसको अप्रूव्ड कराना होगा। जब तक बिल अप्रूव्ड नहीं होगा तब तक आप उस प्रोडक्ट को डिलीवरी नहीं करवा सकते हैं, डिस्पैच नहीं करवा सकते हैं कंपनी के थ्रू। तो ये कैसे होगा, मतलब क्या कैसे पॉसिबिलिटी है कि हम उस बिल को अप्रूव कराएं? तो इसके लिए आपको कंपनी को मेल करना होगा और मेल में आपको क्या ज़रूरत है, जिस आईडी से आपने प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है उस आईडी को मेल में लिखिए। उसके बाद बिल नंबर लिखिए कि please approve by this bill, bill number लिखिए। और बिल नंबर लिखने के बाद आपको क्या करना है कि जो भी आपने उस बिल का अमाउंट जमा किया है, जिस भी खाता में जमा किया है एस्क्लेपियस कंपनी के, उसका एक जो वाउचर, जो रसीद आपको मिला है जमा करने का प्रूफ, उसको आपको अटैच करना है। अटैच करने के बाद आपको क्या करना है, इसको कंपनी को मेल कर देना है। अब बात आती है कि किसको हम मेल करें। कंपनी में तो बहुत सारे सेक्शन है, तो हमको आईडी ग्रीनिंग जो सेक्शन है उसमें हमको मेल करना है। किसके लिए? तो बिल को अप्रूव्ड कराने के लिए। जैसे ही हम मेल करेंगे आधा घंटा एक घंटा के अंदर में बिल जो है या दस मिनट के अंदर बिल जो है अप्रूव्ड हो जाएगा। बिल अप्रूव्ड होने के बाद आपको क्या करना है, बिल अप्रूव्ड होते ही आपको अब प्रोडक्ट नहीं आ जाएगा। बिल अप्रूव्ड जब हो जाएगा आपको ध्यान रखना है, बिल अप्रूव्ड होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन कर लीजिए, अप्रूवल में चले जाइए, बिल जो अप्रूव हुआ है और अप्रूव्ड जो ऑर्डर है आपका वहाँ पर जाइए और अप्रूव्ड जो बिल है उस बिल नंबर को अब नोट कर लीजिए और कॉपी कर लीजिए। <clears throat> उसके बाद आपको क्या करना है कि सीधा फिर मेल पर जाना है और उस मेल में अपना आईडी, जिस आईडी से प्रोडक्ट को आपने परचेज किया है, ऑर्डर किया है, उस आईडी को मेंशन कर दीजिए। उसके बाद अप्रूव्ड बिल नंबर लिख दीजिए और देन आप नीचे में एड्रेस डाल दीजिए कि किस एड्रेस पे आपको ये इस प्रोडक्ट को मंगाना है। और अब इतना करने के बाद आपको कहाँ मेल करना है, तो प्रोडक्ट सेक्शन में आपको मेल करना है कि इस प्रोडक्ट को हमको इस जगह पे, इस पते पे भेज दिया जाए। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। इस प्रोसेस से क्या होगा कि यहाँ कहीं भी मेंशन नहीं है कि आईडी ग्रीन हो जाना है। इस प्रोसेस में क्या होगा कि जिस आईडी से आपने प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है उस आईडी पे Sell Point वो जो है होल्ड हो जाएगा। जब आपको टॉपअप रिचार्ज करना है, जब टॉप ग्रीन करना है आईडी, तो वहाँ जाकर आप ग्रीन कर सकते हैं। कैसे ग्रीन करेंगे हम आईडी को ओपन करके, इसके लिए आप नेक्स्ट वीडियो में मैं जानकारी दूंगा। यदि इस तरह की जानकारी आपको चाहिए कि अपने लॉगिन आईडी को हम लॉगिन करके या जो भी हमने यूजर का आईडी पासवर्ड बनाया है उसको लॉगिन करके आ, उस पर होल्ड एसपी को हम कैसे ग्रीन करें, इसके बारे में यदि जानना चाहते हैं तो कमेंट सेशन में आप यदि कमेंट करते हैं अधिक से अधिक तो मैं इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि कैसे हम करते हैं, एक एकदम स्टेप बाय स्टेप सारा वीडियो में आपको जानकारी मिलेगा। तो फिलहाल मुझे यही जानकारी देना था कि आईडी जो है, आईडी से हम लोग जब ऑर्डर कर दिए हैं तो पहले हमको बिल को अप्रूव्ड कराना होता है, देन प्रोडक्ट को सेक्शन में उसको भेजकर डिस्पैच करने के लिए ऑर्डर देना होता है। जैसे ही हम मेल करेंगे, मेल करने के बाद उधर से 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा के अंदर में उधर से रिप्लाई आ जाएगा कि आपका प्रोडक्ट जो है इस पते पे डिस्पैच कर दिया गया है और आप वहाँ से क्या कर सकते हैं, डॉकेट नंबर के द्वारा आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आपका प्रोडक्ट का क्या वर्तमान करंट स्थिति है। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और इस तरह की टेक्निकल जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। जानकारी यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।